नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल मरवाणी 1920 में और रोज की तरह मैं मनुहाजर हूँ आपके सपनों के समस्याओं का हल लेकर सपनों का आज हम बात करने वाले हैं कि इस सपने में यह अपने कवा देख लिया है तो इस सपने को देखने का मतलब क्या होता है दोस्तों सपने में कववा जो आप देख रहे हैं या अपने यहां घर में छट पर बैठा हुआ देख सकते हैं या घर के आंगन में कहीं पर बैठा हुआ देख सकते हैं या कहीं पर खेत खलियान में बैठा हुआ देख सकते हैं, मैदान में बैठा हुआ देख रहे हैं, कहीं पेट पर बैठा हुआ देख रहे हैं, क्या मुदेर पर बैठा हुआ देख रहे हैं, मित्र आप दोस्तों बस इतना है कि सपने में कवे को जो देखा है आपने वो सामान अवस्था में होना चाहिए ना तो कोवा घायल होना चाहिए और ना ही किसी परिशानी में होना चाहिए साथ साथ मित्रों ये सामान अवस्था में इस सपने को आप देख रहे हैं कवे को तब ही इस सपने की व्याख्या की जा रही है वरना दोस्तों आप इसको कहीं पर रोते हुए देख रहे हैं कवे को या कुछ खाना चुराते हुए देख रहे हैं या कहीं पर गलत कोई कारे करते हुए सपने में देख रहे हैं या जिसे डरावनी आवाज निकालते हुए देख रहे हैं तब फिर आपके लिए सपने की वार्ख्या नहीं की जारे इस बात को ध्यान में रहके ही इस सपने का मतलब सुनिएगा तो दोस्तों इस सपने का मतलब बताने से पहले एक कि आपको और बताना चाहूंगा कि बहुत से लोगों के मन में ये प्रिश्ण रहता है ये सवाल उठता है कि सपने का जो मतलब बताया गया मेरे जीवन में वो गटना गटित क्यों नहीं हुई देखिए दोस्तों होता क्या है कि ये किसी भी सपने का फल हमको सिगर मिल जाता है तब तो हम उस सपने को सत्यमान लेते हैं ये पर किसी सपने का फल हमको विलंब से प्राप्त होता है तब हम उस सपने को सत्यमान बैठते हैं जबकि दोस्तों होता क्या है कि रात में किस समय आप सपने को देख रहे हैं, इस सपने के फलित होने की अवद काफी है, तरक उस बात पर ने भड़ करती है, तो यह सपना जो होता है, फलित होने में लगबख 6 महीने से एक साल तक का वक्त ले ले लेता है, यह पर यह आप 12 ब एक से डेड़ महीने में अपना फाल दे देता है यहीं परिद्याद ब्रह्म मूरत में सुपह उठने से जश्ट पहले कोई सपना देख रहे हैं तो यह सपना जो है चोब इससे 48 कंटे में फाल दे देता है फिर वो चाहे सुब हो या फिर असुब तो यह दोस्तों बात करते ह कि सपने में कववा यह आपने देख लिया तो इसका क्या मतलब होता है दोस्तों आमतर पर क्या देखा गया है कि सपने में हमको कववा दिखाए पड़ जाता है तो कहीं न कहीं हम सब लोग ऐसे असुब सपने के रूप में ले लेते हैं और इसका कोई बुरा आर्थ होगा ऐसा मान कर चल लगते हैं, हाँ दोस्तों, किसी विशेश कंडिशन में, किसी बुरी अवस्था में कुछ गलत करते हैं, तब तो आपके संग गलत हो सकता है, जैसा कि मैंने पहले ही बता दिया था, लेकिन यह आप सावान अवस्था में सपने में कववे को देख रहे हैं, तो सपने में कव्य को दिखना कोई असुब नहीं होता है बलकि आपके लिए सुब संक्यती लेकि आता है दोस्तों कई जगे पर मैंने का फिर कुछ इसके अपारी में जानकारी प्राप्त की तो एक जिए हम पर जो निकल के यह सामाने वस्त हमें आपको कव्या दीख रहा है तो इन यह अपके लिए एक प्रकार से सभागी का सोचा के क्योंकि सपने में कव्या को दिखना मतलब दंसमंधि जो समस्ता है आपके जीविन में जली आ ही थी उनके खत्म होने का संक्यत इस बात के तरफ बीष करता है कि आपके घर में महमान आने वाले हैं निकर भविस में औ दोस्तों यह आपने सामाने वस्था में कवे को देखा है तो इस अपने इस पात का भी संकेत करता है कि आपका बुरा वक्त खत्म होने वाला है आपको कहीं से कोई रुका हुआ जो आपका पैसा था भी तक नहीं मिल पा रहा है वो अधन पास आपको मिलेगा साथी साथ यह सत्पात के तरफ इसारा करता है कि आप अपने जिएन में कुछ बड़ा नजर्ने लेने वाले हैं जो कि भाविस्पे चलकर कर आपको बहुत बड़ा लख भी देगा सात्ती साद मित्र सपने सब्सक्राइब को देखने मतलब है कि आप आने वाले इसामय में अपने सत्रों पर विजय राप्त करेंगे तो दोस्तों कोल मिला करके ये सामान अवस्था में आप कव्वे को देख रहे हैं तो ये कोई असोब घटना नहीं है बलकि आपके जिवन में आने वाले सकारात्मक बदलावों के तरफ इसारा कर रहा है साथी साथ आपको आर्थिक तरफ पर सच्छम भी बनाएगा है सपना इस बात के तरफ इसारा करता है तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि आपको मैंने जो जानकारी दी आपको पसंदाई हो कि और आप हमारे इस वीडियो को लाइक अवस्थ करेंगे और साथी साथ यह दिया आप हमारे यूटूब चैनल पढ़ना है तो फिर आप हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए इससे के बविस्थ में आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन से एक लिए आप तक पुरूश सके और मित्रोज आप चाहते हैं कि आपका अपना कोई सब्सक्राइब सब्सक्राइब करें